हलो नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सेलेक्शन मेंटर पे और मैं अंकूर शर्मर यहां पी लेके आपके लिए 50 प्लस डियाई का सेट जो है सेट नंबर 3 और आज का हमारा टॉपिक है इंकम एड एक्सपेंडिचर वाला डिये तो हम जो करते हैं सेशन को जैसा कि आपको पता है कि हमारे सीरी चल रही है 50 डियाई की तो आपके लिए बहुत-बहुत ज्यादा है लोने वाला है तो समझेंगे इसे क्या है रीड दा फॉलोविंग इंफॉमेशन केयर फुली एंड आंसे दा इविवन क्वेसिन तो क्या शो करता है फॉलोविंग लाइन ग्राफ शोज दा प्रॉफिट परसेंटेज ओफ टू कंपनीज ए एंड बी ओवर फॉर डिफरेंट इयर चार सालों में ए और बी कंपनी का ये प्रॉफिट दे रखा है ठीक है मैं एक स्पेशल डियाई वो भी लेके आँगा जिसमें प्रॉफिट लॉस दोनों दिया रहेगा लेकिन अभी पहले बेसिक समझने के लिए हम क्या समझेंगे आप है कि भाई प्रॉफिट दिया हुआ है कंपनी ए और कंपनी बी का ठीक तो चलिए तो डेटा हो गया अब क्वेशन पर आते हैं कि क्या है क्वेशन अच्छा मैं आपको समझा द रहा है 12.5% profit हो रहा है 25% हो रहा है कितना profit हो रहा है आपको सारे profits पता है different years में और different companies के इतनी बाद की समझ में आती है बड़ं को क्या नहीं पता है आपको expenditure नहीं पता है आपको income नहीं पता है अगर मैं बात करता हूँ selling price के relation में तो मैं कहता हूँ selling price is equals to CP into 100 plus profit percentage upon 100 यही तो होता है ठीक है यह perfect formula है इसको अगर मैं एक बार simplified करके लिख दूँ तो SP is equals to CP into 140 बटे 100 मैंने क्यों लिखा 140 बटे 100 मैंने मान लिया कि P क्या है 40% है P क्या है 40% मान लिया मतलब कहने का यह है कि अगर P 20% होगा तो आप लिखेंगे SP is equals to CP into 120 upon 100 यहां तक बात आपकी एकदम अच्छे से समझ में आ चुकी होगी इतना करती है ठीक है अब SP को मैंने income बोल रखा है तो मैं कहूँ गई इंकम is equals to होगा expenditure into 120 upon 100 120 कब लिया जब profit 20% होगा अगर मैं कहूँ कि profit 12% है तो 112 upon 100 आएगा इतनी बात आपको समझ में आ गई ठीक तो हम इस formula का use कहेंगे यह profit and loss का concept है आगे बढ़ते हैं अगर मैं उल्टा बोलू मैं कहूँ कि भईया आपको income पता expenditure बताना है कि 100 उपर 120 नीचे रेशियो छोटा हो जाएगा 120 क्यों लिया क्योंकि profit 20% है सवालों पर आते हैं हम लोग सवाल आप लोग solve करेंगे देखी दान से comment section में करते रहेंगे क्या दिया है कि if 2013 में income of both companies were same find the ratio of the expenditure income को same बोल दिया A और B company का 2013 मतलब in 2013 income of A is equals to income of B अगर confused नहीं होना तो ऐसे लिख देना copy में अपनी exam में income of A is equals to income of B अब मैंने क्या बोला था आपको तो formula पता है कि income is equals to expenditure into 140 upon 100 140 कम लगा है जब आपका 40% profit है अच्छा 2013 में अगर company A की बात करूं 2013 में company A तो आएगा 20% का profit तो मैं इस income की जगा लिख सकता हूँ भया expenditure of A into 120 upon 100 yes or no is equals to इस income की जगा क्या लिख सकता हूँ expenditure of B 125 upon 100 बेलकुल समाझ में आगी इसनी बात इसको solve कर लो 100 से 100 कर गए आपको निकालना क्या था उनके expenditures का ratio निकालना था तो भया निकल गया E A upon E B is equals to 125 बटे 120 ठीक है तो यहां से काट लो इसको 5 से 25 और यहां से 24 यानि कि 25 ratio 24 आपका सही जवाब है तो जितने लोगों का यहां पर 25 ratio 24 आ रहा था एक बार यस लिख जें comment section में और बताएं कि हमें ये बात समझ में आ चुकी है क्योंकि वो हमने formula समझ लिया है basic income and expenditure का या basic profit and loss वाला formula ठीक इतनी बार समझ में आगी अच्छा इसी में मैं आपको एक छोटी सी बात clear कर दू मैं अगर पूछने लगूं आपसे कि income of both companies in 2013 दे रखी है अगर मैं पोलू की ratio of their expenditure और मैं आगे लगा दू इन 2014 मतलब 2013 में जो दे रखाना material पूरा आपको income का दे रखा है ratio वगारा जो भी मतलब दे रखा है profit percentage अगर वो 2014 बोल दे तो आप नहीं निकाल सकते क्यों क्योंकि एक company जो है उसके 2013 के अंदर कुछ और expenditures थे मालो उसने 100 रुपय लगाये थे company न अपनी अब उसने 25 रुपय पाए है ठीक है 100 रुपय लगाये थे 25 रुपय पाए है यानि कि उसकी income होगी 125 रुपय है समझ में आ रही है बात लेकिन 2014 में company ने 1000 रुपय लगाये थे और 25% का profit हुआ तो income होगी 1250 रुपय मतलब percentage तो बराबर है 25-25 लेकि उनकी value अलग होगी ऐसा इसलिए क्योंकि base value different है चलिए और समझ में आ जाएगी चीज़े पहले इस सवाल को कर लेते हैं सवाल क्या कहता है if in 2012 profit of A was double to that of profit of B मतलब जो profit A है वो profit B का double है 2012 में तो सबसे पहली बात तो है उपर लिख दो 2012 confusing नहीं होना है 2012 की ही बात है अब profit of A rupees में double है किसके profit of B के मैंने क्या बोला rupees में rupees में बोलने का मतलब अभी तो मैंने उपर समझाया था क्या समझाया था उपर कि भईया यहां 25% profit हुआ तो आपने कहा 25 रुपय का profit हुआ लेकिन यहां 25% profit हुआ तो आपने कहा 200 रुपय का profit हुआ इसका मतलब है कि value रुपय में अलग होगी भले से percentage सेम हो ठीक क्योंकि उनका expenditure यानि base value different है अब यहां समझ लो आप मेरी बात कि भईया profit of a है दुगना है profit of b के लेकिन हम लोगों को percentage में different different पता है अच्छा 2012 में अगर मैं बात करूं profit percentage कि तो कैसे निकालेंगे यहां पर कैसे करेंगे सीदी सी बात है मैं ऐसा एज्यूम कर लोगा देखि कंपनी भी अलग-अलग है यह अलग-अलग है तो जो उनके expenditure उनको मैं अलग-अलग मानू अच्छा पूछा क्या है find the ratio of the year expenditure देखिए ratio भी पूछा है तो company a का ratio expenditure मैंने x मान लिया यह ea मान लो ea सही है न और company b का कितना expenditure eb यह तो लिखने के जुरूत नहीं ऐसी पता है अच्छा मैं बोलू हूँ अगर कि भाई यह company a में कितना profit कमाया तो company a का expenditure यह था company b का eb था तो जब a की बात करूंगा तो वो कहेंगे भाई 40% of इतना कमाया कितना कमाया कि इसका 40% कमाया इसका 40 इसके profit कितना है 40% of expenditure यह तो profit है 40% of expenditure profit है ठीक है easy cost दुगना into 12.5% of eb ठीक 12.5% of eb इतनी बात तो आपको समझ में आ चुकी बहुत easy है एकी line में मैंने खतम कर दिया इसको percentage से percentage खतम कर दो आप लोग भी 12.5 को 2 से multiply कर दो 25 तो यहाँ पर आ गया 40 ea is equals to 25 eb तो ea upon eb कितना आ गया भाई यह 25 upon 40 5 से काड़ दो कितना जाएगा पांच पांच बार और यह 8 बार यानि कि 5 upon 8 तो ratio आ गया 5 ratio 8 अगर आपको यह question concept everything समझ में आया तो वीडियो को तुरंत पहले like करो उससे क्या होगा आपको दिखरा होगा वीडियो पे वीडियो पे views कम है कम आ रहा है तो आप लोग अगर आप हमें motivate करना चाहते हैं तो like करें friends में share करें जरूर ठीक है यह series तभी continue हो पाएगी जब अच्छे से आप लोग का response मिलेगा ठीक ह तो इस वीडियो का हम target रखते हैं 200 likes का तो आप पहले views अपने friends में share करें उनको बोले कि वीडियो like करें आगे बढ़ते हैं देखें इतनी बास समझ में आगई आपको concept रिदम clear है ठीक चाहिए इसको long method से ना करके हमने short method से ही करना है देखें अगला सवाल यह वाला करते है है पहले क्या है क्या कहता यह सवाल यह कहता है कि if the combined income combined expenditure of A and B in 2013 यानि कि 2013 के अंदर एक company A है जिसका expenditure A है company B expenditure B combined expenditure किता दे रखा है 140 करोड समझ में आ गया हुआ इतना question कि find the combined income combined income बतानी है मतलब income of A plus income of B बतानी है कितनी है समझ में आ गया question देखें मैं आपको बता दूँ जब भी कभी combined expenditure दे रखा है और combined income पुछी है तो आप नहीं निकाल सकते क्योंकि आपका जो base है वो अलग-अलग है यह है एक EB है percentage तो मालूम है लेकिन base अलग-अलग है तो इनकी individual value मुझे नहीं पता है ठीक अब छोटी सी बात यह है अगर इनके profit percentage same हो जाते तब यहाँ पे आप निकाल सकते थे मैं फिर भी आपको करके दिखाता हूँ क्या है अगर आपको यह चीज निकालनी है क्या निकालनी है से लिग दे income of A plus income of B कितनी होगी यह पूछा है तो income of A कैसे निकलती है आप कहेंगे expenditure of A into यही तो formula था कितना 120 बटे 100 प्लस expenditure of B into 125 बटे 100 यही formula तो निकलेगा अब एक बात सोचके देखो एक बात सोचके देखो कि आपको EA plus EB की value पता है individual value नहीं पता है तो इसका answer आगया CND लेकिन आप एक बात सोचो मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ था deeply इसलिए समझा इसका answer CND आगया क्योंकि आप निकाल नहीं सकते है यह चीज क्योंकि आपको इनकी individual value नहीं पता है इनको combined value पता है अगर मैं कहूँ कि भहिया यह 25% होता अगर मैं कहूँ यह 25% होता ठीक है फिर 125 बटे सो common निकल जाता ना 125 बटे सो common निकल जाता और आप कहते भहिया EA plus EB तो EA plus EB की value तो 140 पता है ना combined बिल्कुल तो यहाँ पे आपका answer आ जाता तो क्या trick निकलिए आपकी trick क्या निकलिए trick यह निकलिए कि अगर percentage सेम है तो आपका काम बन जाएगा समझ में आगए बात percentage सेम है तो आपका काम बन जाएगा बट यहाँ percentage अलग-अलग है तो आप कहेंगे answer क्या C and D समझ में आ गया होगा अगले सवाल की तरव हम लोग बढ़ते हैं अगला सवाल क्य करता है चलिए सोच के देखिए आप लोग दिमाग लगाए comment section मुझे इसका answer दीजी जल्दी से I'm giving you 10 seconds right now जल्दी से दीजी देखिए सवाल वही है यदी company B की 2013 की आये 2014 की आये का योग यहाँ देखिए if the combined income of B in 2013 ध्यान से देखिए income of B in 2013 उसने अलग-अलग कर दिया है plus income of A in 2014 इस 180 इससे फरक नहीं पढ़ता कि उसने income दे रखिए कि expenditure दे रखिए अब क्या बोला उसने तो दोनों वर्षों में मिलाकर A और B की आये बतानी है मतलब कहने का है कि सेम सेम चीजों की आपको दोनों वर्षों मिलाकर विये बताना है मतलब आपको E B 2013 प्लस E A 2014 बताना है समझ में आगे होगा सवन अब आपको सिर्फ देखना ये है कि जब combined income दे रखिए है तो combined expenditure आप नहीं निकाल सकते answer C and D होगा लेकिन एक शर्द मैंने आपको दे दी थी कि भाईया percentage और चेक कर लो percentage अगर सेम है तो आपका काम बन जाएगा percentage सेम है क्या 2013 में B की percentage कितनी है आप कहेंगे 25% 2014 में A की परसेंट कितनी है आप कहेंगे 25% मतलब 25-25% है percentage सेम है तो C and D नहीं होगा आपका तो answer आने वाला है answer क्या आने वाला उसो समझ लेते हैं income का formula लगाओ नीचे क्या एगा expenditure of B in 2013 ठीक है इंटू क्या एगा 125 बटे सो ऐसे तो निकलता है formula प्लस यहां पर भी लिख लो expenditure of in 2014 इंटू 125 बटे सो इतनी बात तो समझ में आ चुकि बराबर लिख दूमें 180 clear अब नीचे आजाओ अब क्या करें 125 बटे सो 125 बटे सो तो comment ले लेंगे तो यानि कि आपका जो चाहिए आपको बन गया तो यह 100 उधर पहुंच जाएगा मतलब 180 into 100 और 125 नीचे आ जाएगा सही है मतलब जो आपको चाहिए था वो आ गया ना इधर और इसको solve कर लो 25 चौका सो 25 पंजे इतना और 5 तीया 15 पंदरा 5 चंक 30 624 चारतीया 12 141 44 क्रोर इस दा एंसर तो जितने लोग का 144 क्रोर आ रहा है बाट देख ले और मुझे जद्दी से एंसर यहां पर comment section में आप लिखे बताए 144 क्रोर इस दा करेक्ट एंसर बिलकुल अगले सवाल की तरह ल combined income combined expenditure तबी कर सकते हो आप जब आपकी percentage same हो ठीक अगला सवाल आपके सामने आ चुका है अगला सवाल है if the expenditure of A in 2014 is 80 क्रोर क्या है expenditure of A in 2014 is 80 क्रोर ठीक है आपको बताना है expenditure of A in 2015 मुश्किल cnd सोचके बताईए कि cnd answer है के नहीं comment section अगर आप भी cnd बोल रहे हैं तो comment section में जल्दी से thumbs up कर दे thumbs up कर दे comment section में और बताएं कि आपका cnd यहां पर आ रहा है क्यों आ रहा है क्योंकि भाईया 2014 के अंदर आपको पता है कि company A ने कितना expenditure किया मतलब कितना खर्च किया company ने लेकिन 2015 के बारे में आपको बिल्कुल भी नहीं पता है तो एक तरह से बीच में दिबार है आपकी company है 2014 के अंदर उसके अंदर कुछ और सिनेरियो था 2015 के अंदर कुछ और सिनेरियो है ठीक है तो जब 2014 का पता है तो 2015 का आप कुछ भी नहीं पता सकते ठीक मैंने आपको पूरा यहां पर बताने की कोशिस किये तो I hope कि आपको यह concept टिक दम क्लियर होगा वीडियो को like and share करना बिलकुल मत भूलिये जैसा मैंने आपको बताया चैनल को subscribe जरूर कीजी अगर आप यहां पे हमें show करेंगे अपना love and affection तो हमें बहुत जादा खुशी होगी और बहुत अच्छा लगेगा हमें आगे और भी special वीडियो आपके लि रही अच्छे से पार्ट नमबर 4 भी आएगा चलो बाब बाई